Hello friends, welcome to the chef. तो फ्रेंड्स, इस रमज़ान में हम आपके लिए लेकर आए हैं चिकन समोसे की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, इसे हमने आपके लिए किस तरह इजी बनाया है देख लेते हैं। एक फ्राई पैन लेंगे, इसमें हम ऑयल गरम करेंगे लगभग 100 ग्राम और उसमें हम वन टेबल स्पून डाल देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, जिसे हम अच्छे से भून लेंगे। और फिर हम डाल देंगे इसमें चिकन का कीमा, जो कि ये चिकन का कीमा एक किलो है, और इसको भी हम अच्छे से डाल के भून लेंगे। और इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। अब हमें इस कीमे को ड्राई करना है, यानी इसका पूरा हमें पानी सुखा लेना है कुछ इस तरह से। बस अब हमारा कीमा ड्राई हो चुका है, तो इसमें हम अपने मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पे हम लेंगे one tablespoon chilli flakes, one tablespoon हम लेंगे पुसा पिसा भुना ज़ीरा, वन टेबल स्पून खड़े धनिए जिसे हमने भून के क्रश कर लिए हैं, वन टेबल स्पून डाल देंगे गरम मसाला पाउडर, चार पांच हरी मिर्चें और ढेर सारा हरा धनिया, दो बड़े साइज़ की या तीन बड़े साइज़ की हमने प्याज लिए। और इन सभी मसालों को हम अच्छे से कीमे में मिक्स कर लेंगे। यहाँ हमें थोड़ी सी मिर्च कम लग रही है, तो इसमें हम थोड़ी सी वन टेबल स्पून के करीब हम रेड मिर्च पाउडर डाल देंगे, क्योंकि ये हमारे थोड़े चटपटे से तीखे समोसे बन के तैयार होंगे और बहुत ही मज़ेदार से। तो यहाँ फ्रेंड्स, ये रमज़ान की रेसिपी है और बहुत ही मज़ेदार सी हर चीज़ बन के तैयार होती है रमज़ानों में तो अपने आप ही, क्योंकि हम रोज़े में होते हैं और चखते नहीं कुछ, तो ऊपर से इसका टेस्ट कुछ अलग से ही आता है, टेस्टी सा। तो यहाँ पे हम एक अंडा लेंगे, इसमें हम नमक डाल लेंगे और इसको हम फेंट लेंगे अच्छे से। और ये समोसा शीट्स हैं, तो ये ड्राई नहीं हो इसके लिए हम एक गीला कपड़ा लेंगे और इसके ऊपर ढक देंगे। इसमें से हम एक एक शीट निकालेंगे और बनाते जाएंगे इस तरह से। तो एक शीट्स लेंगे हम, समोसे की शेप देंगे इसमें हम, और समोसे का शेप देने के बाद हम इसमें अपनी फिलिंग भरेंगे। और फिर इसमें हमने जो अंडा फेंट के रखा है वो लगा देंगे इसे प्रेस करने के लिए। बस अब हम इसे समोसे का शेप देते हुए अच्छे से दोनों साइड से मोड़ लेंगे और इसे थोड़ा सा हाथ से प्रेस कर देंगे ताकि ये खुले नहीं। बस हमने इसमें जो अंडे की वो लगाया है तो इससे ये खुलेगा भी नहीं और अच्छे से सील हो जाएगा। इसी तरह हमारे सारे समोसे हम तैयार कर लेते हैं। और एक कढ़ाई में हम तेल गरम कर लेंगे और धीरे से हम एक एक समोसा डालते जाएंगे। जब तेल तेज़ गरम हो जाएगा तो हम गैस सिम कर देंगे, सब तेल की कढ़ाई की गैस सिम कर देंगे और फिर हम सारे समोसों को अपने फ्राई करेंगे।
और ये बहुत ही अच्छे क्रिस्पी से समोसे बन के तैयार हो जाते हैं। क्रिस्पी क्रंची से बहुत ही टेस्टी समोसे बन के तैयार हुए थे फ्रेंड्स, बहुत मज़ेदार से थे। मैं चाहती हूँ आप भी इसे अपने किचन में बनाकर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ भी इसे एंजॉय कीजिए। तो चलिए यहाँ पे तो हमारे समोसे हो चुके हैं बन के झटपट से तैयार। इन्हें हम निकाल लेते हैं और इनका हम अच्छे से तेल निथाल लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे समोसे झटपट से बन के तैयार हो चुके हैं, तो आप भी इनका लुत्फ़ उठाइए इस रमज़ान। और आप मुझे बताइए कि कैसे लगे आपको ये बहुत ही टेस्टी से समोसे चिकन के। तो फ्रेंड्स लाइक शेयर करना तो बिल्कुल ही मत भूलिए। तो नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की फिर मिलते हैं, अपना ख्याल रखिए।